Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बना रही हूँ ghevar. सबसे पहले तो आप सभी को तीज और सिंजारे की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। ghevar राजस्थान की फ़ेमस डेजर्ट है जो तीज और गणगौर पे स्पेशली बनाई जाती है। तो आज मैं बना रही हूँ तीज पर स्पेशली ghevar, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। सबसे पहले बाउल में मैं ले रही हूँ 80 एम एल घी। उसको खाने वाले चम्मच से नापे तो ये टोटल 15 चम्मच घी है मेल्ट किया हुआ। अब इसमें चार से पाँच आइस क्यूब डालकर इस तरह लगातार हाथ से फेंटना है। धीरे धीरे आप देख सकते हो ये घी बिल्कुल बटर के फॉर्म में आ रहा है और धीरे धीरे ये बिल्कुल क्रीमी सा टेक्सचर हो जाएगा इसका जब तक इसको फेंटेंगे। आप देख सकते हो इस घी का बिल्कुल क्रीमी सा टेक्सचर हो गया है। अब जो आइस क्यूब्स हैं इनको निकाल कर साइड कर देंगे और ये घी हमारा तैयार है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ आधा किलो मैदा। मैदा को थोड़ा थोड़ा करके इस तरह मिक्स करेंगे। यहाँ पर घी और मैदा अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। तो अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक कप दूध, यानी कि 250 ml दूध। दूध ठंडा होना चाहिए, फ्रिज से निकाला हुआ बिल्कुल चिल्ड दूध है। इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें मैं बिल्कुल ठंडा पानी ऐड कर रही हूँ। इसमें एक लीटर पानी जाएगा तो उसको धीरे धीरे करके इस तरह डालना है। बस ध्यान रहे आप इसमें दूध भी ठंडा डालें और पानी भी बिल्कुल ठंडा डालें और इसको लगातार हाथ से फेंटते हुए इस तरह का एक घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हो ये घोल की कंसिस्टेंसी क्या है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक नींबू का रस और ये घोल हमारा बिल्कुल तैयार है। इस घोल को मैं हाथ से इस तरह उठा रही हूँ तो आप देख सकते हो ये बिल्कुल धार के जैसे गिर रहा है। अब इसको एक बार छान लेंगे क्योंकि इसमें थोड़ी बहुत जो गुठलियाँ वगैरह रह जाती हैं तो उसको छान कर हम अलग कर देंगे और ये एक स्मूथ बैटर बनके तैयार हो जाएगा। ghevar बनाने के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ पे ये सॉस की बोतल। इसमें इस बैटर को डालकर मैं भर लूँगी इसको। आप चाहो तो इसको किसी भी लैडल से भी बना सकते हो। इस बॉटल से बनाना थोड़ा इजी हो जाता है क्योंकि बैटर इसमें इस तरह एक धार की तरह गिरता है। अब यहाँ गैस पर मैंने घी को गरम कर लिया है। मैंने एक नॉर्मल पैन का यूज़ किया है, उसी में मैं ghevar बना रही हूँ और इस तरह एक एक धार में रुक रुक कर बैटर को डालें और गैस को बिल्कुल तेज़ आंच पे रखना है। इस तरह से हम बिना सांचे के भी ghevar बना सकते हैं। आप देख सकते हो मैं बिल्कुल थोड़ा थोड़ा बैटर डाल रही हूँ रुक रुक कर। इसी तरह से आपको भी डालना है।
अब इसके बीच में किसी भी स्टिक या बेलन से इस तरह होल बना लेंगे और फिर से इसमें थोड़ा थोड़ा बैटर डालेंगे। एक बार में दो या तीन चम्मच जितना बैटर ही डालना है और इस तरह डालकर हम अपना ghevar बनाएँगे। फिर से इसमें जगह बना लेते हैं और फिर से इसमें थोड़ा थोड़ा बैटर डालेंगे। हमें जितना मोटा ghevar बनाना हो उतना बैटर इसमें डालते जाना है। आप देख सकते हो बीच का होल अभी काफ़ी बड़ा है तो इसमें मैं थोड़ा बैटर और डालूँगी। इस तरह से एक ghevar को बनाने के लिए टोटल मैंने डेढ़ सौ एम एल बैटर का यूज़ किया है। जब इसमें बबल्स आना बिल्कुल कम हो जाएं तो साइड से नाइफ़ से इस तरह इसको अलग कर लेंगे। बहुत ही आसानी से बिल्कुल अलग हो जाता है पैन से। इसको हल्का सा नीचा कर देंगे घी में, जिससे ये अच्छे से फ्राई हो सके। आप देख सकते हो घी में ये अच्छे से फ्राई हो रहा है। ये धीरे धीरे ऊपर फ्लोट करने लगता है वापस से, तो आप किसी भी स्टिक या चम्मच से इस तरह इसको हल्का सा प्रेस करके नीचे कर सकते हो, जिससे कि ये अच्छे से फ्राई हो सके। आप देख सकते हो ghevar अच्छे से फ्राई हो चुका है और उसको इस तरह से निकाल लेंगे और एक्स्ट्रा घी है जो इस पैन में निकाल देंगे और निकाल कर इनको जाली स्टैंड पे रखेंगे और इस तरह से ही बाकी के ghevar भी हम फ्राई करके तैयार कर लेते हैं। बस बनाते वक्त इस चीज़ का ध्यान रखें कि बैटर थोड़ा-थोड़ा करके डालें और गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई रखें, ghevar बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। और इस तरह से मैंने सारे ghevar बनाकर तैयार कर लिए हैं। इस बैटर में टोटल मैंने दस ghevar बनाए हैं साइज के, आप देख सकते हो, वो भी बिना सांचे के। और इनकी जाली भी कितनी इवन I है और ये बिल्कुल क्रिस्पी बने हैं। अब बनाते हैं इनके लिए शुगर सिरप। बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा के जी चीनी और ढाई सौ एम एल पानी का यूज़ किया है और इसको एक बार अच्छे से बॉईल कर लेंगे। इसमें बहुत अच्छे से बॉईल आ चुका है। चाशनी हमें यहाँ पे तार वाली नहीं बनानी है। इस तरह चम्मच में लेकर हाथ से आप इसको इस तरह चेक करोगे तो ये बिल्कुल शहद जैसे चिपचिपी लगेगी, लेकिन इसमें हल्का सा इस तरह तार बनेगा, लेकिन ये बिल्कुल परफेक्ट तार नहीं है। इसी तरह की चाशनी बिल्कुल परफेक्ट रहती है ghevar की। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा इलायची का पाउडर। आप इसमें चाहो तो केसर भी ऐड कर सकते हो। और ये चाशनी हमारी तैयार है। जब ये थोड़ी सी ठंडी हो जाए पाँच मिनट के लिए, उसके बाद इस चाशनी को डालना है और इस तरह थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें चाशनी डाल देंगे। इस तरह से जो एक्स्ट्रा होगी वो नीचे निकल जाएगी। अब इसमें ऊपर से डाल रही हूँ मैं थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। मैंने यहाँ पे बादाम कतरन और पिस्ता कतरन का यूज़ किया है।
और इनके ऊपर भी थोड़ी सी चाशनी इस तरह से डाल देंगे, जिससे ये ड्राई फ्रूट्स अच्छे से चिपक जाएंगे ghevar के। और इस तरह से ghevar तैयार हैं, इनको रखेंगे साइड में और बाकी ghevar में भी हम इसी तरह से चाशनी लगाकर तैयार कर लेंगे। और तैयार है हमारे ghevar. इनके ऊपर आप रबड़ी बनाकर भी लगा सकते हो। तो आप भी ghevar बनाकर ज़रूर ट्राई करें घर पर। और रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो please do like, share, comment and subscribe to my channel.